गुड मॉर्निंग टू एवरीवन. विद्यार्थी मित्रों, मैं वीणा खैर पीपी सवाणी सारा परिवार की तरफ से आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। कक्षा आठ, विषय हिंदी। आज हम हिंदी में काव्य छः, तूफानों की ओर, जिसके कवि है शिव मंगल सिंह सुमन, उसका परिचय देखते हैं। पाँच अगस्त उन्नीस सौ पंद्रह को गांव जगरपुर, जिला उन्नाव, उत्तर प्रदेश में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से एमए पीएचडी की है उन्होंने। अनेक अध्ययन संस्थाओं, विश्वविद्यालयों तथा हिंदी संस्थानों में उच्चतम पदों का कार्य किया है तथा अनेक देशों की यात्रा की है। उन्नीस सौ चौहत्तर में मिट्टी की बारात पर साहित्य अकादमी तथा उन्नीस सौ तिरानवे में भारत भारती पुरस्कार से सम्मानित, उन्नीस सौ चौहत्तर में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया है। हिलोल जीवन के ज्ञान, युग का मोल, प्रलय सृजन, विश्व बदलता ही गया, विद्य विंध्य हिमालय, मिट्टी की बारात, वाणी की व्यथा, कटे अंगूठों की बदनवारे, उद्यम और विकास, प्रकृति पुरुष कालिदास। प्रस्तुत कविता में कवि शिवमंगल सिंह सुमन ने सदाई संघर्षमय रहकर अपने लक्ष्य की ओर बढ़ने की प्रेरणा दी है। जिस तरह आग में रहकर सोना निखरता है, उसी तरह बाधाएं यानी कि मुश्किलें हमें जीने की नई राह दिखाती है। अगर हमारे जीवन में मुश्किलें आएगी तभी हमको पता चलेगा कि हम कैसे वह मुश्किलों का सामना कर सकते हैं, हम कैसे जी सकते हैं तथा आगे बढ़ने के लिए हमारे इरादों को मजबूत बनाती है। इस कविता में धैर्य, गतिशीलता, साहस और संघर्षरत रहना जैसे मूल्य उजागर किए गए हैं। तो देखते हैं कविता सरल अर्थ के साथ, शब्दार्थ के साथ। तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। क्या कहते हैं नाविक को? कहते हैं कि हे नाविक, निज यानी अपना, और नाविक यानी जो नाव चलाता है वह, और पतवा पतवार यानी नाव चलाने की जो टिफोनी लकड़ी, यानी कि नाव चलाने के लिए जो वो लकड़ी आती है उसको क्या कहते हैं? पतवार। तो हे नाविक, तुम तूफानों का सामना करने के लिए अपनी पतवार को तूफानों की दिशा में मोड़ दो। जिस जिस बाजू से तूफान आ रहा है उसी तरह तुम्हारी पतवार को उसी तरह तुम चलाओ, तो हम तूफानों का डटकर सामना कर सकते हैं। आज सिंधु ने विष उगला है, लहरों का युवा यौवन मचला है। आज हृदय में और सिंधु में साथ उठा है ज्वार, तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। क्या कहते हैं कि आज समुद्र में भी विष उगला है, विष यानी जहर, कि आज समुद्र में भी विष उगला है, यानी कि समुद्र ने कठिन परिस्थिति परिस्थितियों का निर्माण कर दिया है। लहरों का यौवन मचला है, समुद्र की लहर में भी नाव को निगलना चाहती है कि जो विष उगला है वह विष आज जो नाव चल रही है उसमें वह विष को निगलना चाहती है। आज हृदय में और सिंधु में साथ उठ है ज्वार, पर तुम चिंता मत करो, समुद्र में ज्वार उठा है, बराबर ज्वार यानी तूफान, समुद्र में तूफान उठा है तो हमारे हृदय में भी भावनाओं का ज्वार यानी कि हमारे हृदय में भी भावनाओं का तूफान उमड़ पड़ा है कि हे नाविक, तुम तूफानों का सामना करने के लिए अपनी पतवार को तूफानों की दिशा में मोड़ दो। लहरों के स्वर में कुछ बोलो, इस अगन में साहस तोलो, कभी कभी मिलता जीवन में तूफानों का प्यार, तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। क्या कहते हैं कि लहरों के स्वर यानी कि लहरों के स्वर में कुछ बोलो, यानी कि लहर, लहरों का जो, लहर की जो आवाज़ है वह आवाज़ जैसे लहर जैसे ऊँची हो रही है, वैसे तुम भी इस आंधी में अपने साहस को अजमा कर देख लो। अगन यानी कि अजमा कर, असीम बराबर कि तुम इस साहस को अजमा कर देख लो। क्या देख लो कि कभी कभी में सॉरी इस अंगन में साहस तोलो यानी कि तुम अजमा कर देख लो कि तुम में कितनी हिम्मत है, कि ये जो तूफ़ान आया है यह तूफ़ान का सामना करने की तुम में कितनी हिम्मत है वह तुम देख लो। कभी कभी मिलता जीवन में तूफ़ानों का प्यार, यानी कि जीवन में तूफानों का प्यार कभी कभी ही मिलता है, यानी कि जो भाग्यशाली व्यक्ति है उसी को जीवन में कठिनाइयों का सामना करने का मौका मिलता है। हम लोग ऐसे कहते हैं कि हम कम नसीब वाले हैं, जो कम नसीब वाले, जो हम कम नसीब वाले हैं कि हमें हमारे भाग्य में मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। लेकिन इस कविता में कवि क्या कहते हैं कि भाग्यशाली व्यक्ति के जीवन में ही कठिनाइयों का सामना करने का मौका मिलता है। आगे देखते हैं। यह असीम निज सीमा जाने, सागर भी तो यह पहचाने, मिट्टी के पुतले मानव ने कभी न मानी हार, तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। क्या कहते हैं कि यह समुद्र और तूफान आज भले ही असीम दिखाई दे रहे हैं, असीम बराबर यानी कि जिसकी कोई सीमा नहीं हो उसको क्या कहते हैं असीम। कि आज समुद्र और तूफान आज भले ही असीम दिखाई देते हैं, पर हे नाविक तुम अपनी नाव लेकर समुद्र में उतरो और इस समुद्र और तूफान को बता दो कि मिट्टी के पुतले मानव ने कभी हार नहीं मानी है। कि जो मानव को क्या किससे दर्शाया है, मिट्टी के पुतले के साथ, कि मिट्टी के पुतले मानव ने कभी हार नहीं मानी है, मानी है। इसलिए तुम आज दिखा दो कि तुम में कितनी शक्ति है। समझ में आया? हे नाविक, हे नाविक, तुम अपनी तूफानों की ओर, तूफान का सामना करने के लिए अपनी पतवार को तूफानों की दिशा में मोड़ दो। सागर की अपनी क्षमता है, पर माझी की कब थकता है। जब तक सांसों में स्पंदन है, उसका हाथ नहीं रुकता है। इसके ही बल पर कर डाले सातों सागर पार, तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार की। है समुद्र के पास अपनी लहरों की शक्ति है, पर माझी के पास क्या है? हिम्मत और आत्मविश्वास है। जब तक जब तक जब तक सांसों में स्पंदन है, यानी कि जब तक नाविक की साँसें चलती रहेगी, तब तक उसका हाथ नहीं रुकेगा। इसी शक्ति के बल पर नाविक के सातों सागर पार कर लिए हैं। हे नाविक, तुम अपनी पतवार तूफानों की ओर घुमा दो। कि इस कविता में हमें क्या दिखाया है कवि ने कि कोई भी कठिन परिस्थिति आए, कोई भी कोई भी मुश्किल आए, उसका डटकर हमें सामना करना चाहिए। उसका वह मुसीबत को देख के हमें हिम्मत हारनी नहीं चाहिए। विद्यार्थी मित्रों, इसके जो शब्दार्थ है वह आपको आपकी नोटबुक में लिखने हैं। Thank you.